आइसी 814, दकन्धार हाईजैक, वेब सीरीज का विरोध देश बर में हो रहा है, भोला और शंकर नाम को लेकर वेब सीरीज का विरोध किया जा रहा है, इस वेब सीरीज को लेकर अजमेर की जनता क्या सोचती है, इसे पर देखिए हमारी ये खास रेपोर्ट कंधार कांट एक कलंग कथा वेब सिरीज का प्रदेश में विरोथ आतंकियों के नाम भोला शंकर क्यूं 25 साल बाद फिर जिन्दा हुआ IC 814 साल 1999 जब देश में IC 814 कांट का भुचा अलाया था और आज एक बार फिर नेट्फिक्स ने उसे जिन्दा कर दिया नेट्फिक्स की वेब सिरीज IC 814 विवादों में है 25 साल पुरानी घटना पर बन रही वेब सिरीज ने लोगों के दिलों में उस दिन को ताजा कर दिया जब चारों तरफ कंधार की घटना का जिक्र हो रहा था और आतंकियों को रिलीज किया जा रहा था क्या है कंधार कार्ड उधर वेब सिरीज पर बढ़ता विवाद रुकने का नाम नहीं ले रहा लोग ये पूच रहे हैं कि वेब सिरीज आतंकवाद की भयावता बताने के लिए है या फिर आतंकवाद को एडवेंचर की तरह दिखाने के लिए वेब सीरीज में आतंकियों को भोला शंकर बताना एक गलती थी या इसकी स्क्रिप्ट पहले से तै थी वेब सीरीज की स्क्रिप्ट का असली मकसद 1999 के हाई जैक कान को दिखाना था या पाकिस्तान को क्लीन चिट देना इन सवालों को वेब सीरीज के डैरेक्टर अनुभव सीना के वहवार और नसिरुदीन के बयान ने मजबूत किया है वही वेब सीरीज का प्रदेश में भी विरोध हो रहा है वेब सीरीज को लेकर न्यूज 18 ने लोगों से बात चीत की लोगों का कहना है कि फिल्म अगर सच्ची घटना पर आथारित है तो उसमें सच्चाई होनी चाहिए जमेर के लोग इस फिल्म को लेकर क्या सोचते हैं क्या उनकी जिग्यासा है फिल्म आरी है उसमें किस तरह की घटना गटी थी उसको लेकर चर्चा होनी जा रही है और पहले भी अजमेर में अजमेर की 1992 को लेकर फिल्म बनी थी वेब सीरीज बनी थी इससी प्रकार चे अलगलग अटनाओं को लेकर वेब सीरीज बनती है यह कंदार फिर्म आइसी 182 आ दी है इसके अंदर भी हम देखे तो इसके अंदर वास्तिक चीजों को दर्शा आए जाना चाहिए इसमें कई पातरों के नामों को बदलने का काम किया है उससे लोगों में ब्रहम फैदा हो रहा है कई पिचलों के अंदर पात्र के नाव बोला और शंकर की यह और उनके अंदर नकारत में पात्र है वो उनका काम है और उनका नाम जो एइस बहुत दॉपाने में श्था यह एक ऑगर सही नाम यूज किया जाएगा तो उससे पता पड़ेगा कि हां इनकी क्या मानसिक प्रवर्थी थी ती और जो आतंगवाद होता है उसका कोई धरम नहीं होता है अब कुछ भी नाम मालो किसी धरम के अधार पर आप कोई सची गटना को अधारित लेकर आप कोई फिल्म बना रहे हैं तो उस ग गटना की लोगों तक सच्चा ही पोशना चीए अब आप उस चीश को किसी धरम के नाम लेंगे हम तो आतंगवाद का कोई धरम नहीं होता है इस मुवी से इस वेप स्रीश से मुसल्मानों को या जो भी चीश को इशू उठाते हैं कि इस से मुसल्मानों को टार्गेट करा जा रहा है वो बिलकुल लोग गलत अफ़ा फिला रहे है जबकि ये घटना अगर सच्ची हुई है और हुई है तो उसके लोगों तक पूशना चीए वही न्यूज 18 ने IC814 की यातरी पुजा कटारिया से खास बातचीत की पूजा उसी हाईजक विमान में सवार थी जिसे आतंकी कंधार ले गए थी आतंकियों के नाम को लेकर जो विवाज शुरू हुआ उसके पीछे का सच क्या है न्यूज 18 ने पूजा से जाना आपकी जो हिंदू धरम है वो हमारे इस्लामियों को कर रहे हैं आपको इस्लाम अ्पनाना चैये डर के मारे या अपनाया तो किसी ने भी ने बढ़ सुना और लगा भी हाँ अच्छा होता है इसलाम धरम बड़ को एक डर का महौल था इसलिए सब को छुआ ने क्या है अजमेर 92 स्केंडल अब से पहले राजस्तान में फिल्म अजमेर 92 का विरोध हुआ था अजमेर 92 भी सची घटना पर आधारी थी इसके कहानी देश के सबसे बड़े रेप स्केंडल पर बेस्ट है जो अजमेर में हुआ था करीब 250 लड़कियों को उनके आपत्ती जनक फोटो और वीडियो से ब्लैक मिल कर महीनों तक रेप किया गया इस कार्ण में अजमेर के रसूखदार लोग शामिल थे जब 1992 में इसका खुलासा हुआ तो पूरा देश सन रह गया बेरो रिपोर्ट न्यूस 18 राजस्थान